Hello friends, welcome back to my channel. चलिए देखते हैं आज market ने क्या किया और कल market क्या कर सकता है। आज हमें बहुत ही अच्छा market, positive market market देखने को मिला। ये जो पैटर्न बना था, ये ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट कल market ने दे दिया था और, और आज गैप अप खुल के market ने पूरा पॉजिटिव रैली दे दिया है एक। ये जो पैटर्न बना था हमने चौदह तारीख को ही, अट्ठाईस तारीख को सॉरी, यहाँ पे अगर देखोगे टेलीग्राम ग्रुप में मैंने यहाँ पे ये अपडेट पोस्ट किया था दो बज के चालीस मिनट दोपहर में ही अपडेट किया था कि ऐसा पैटर्न market में बन रहा है। देखो यहाँ पे तारीख आ रहा है नवंबर चौबीस, और ये भी लिखा था मैंने कि ये एक्सपायरी तक ये मुझे मूव एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेड मूव है ये। यहाँ पे expecting this move till monthly expiry, तो एक्सपायरी से एक दिन पहले ही ये आ चुका है। मैंने ये ड्रॉ भी करके रखा था उसका टारगेट कहाँ तक आ सकता है, तो ये टारगेट आज मिल गया है। डाउन साइड का भी मैंने प्रोजेक्ट किया था कि कहाँ तक, अगर ये नीचे की साइड में अगर ब्रेकडाउन देता है तो कहाँ तक जा सकता है। तो आज आप देखोगे तो देखो एग्जैक्टली टारगेट टच हो चुका है। जो मैंने पैटर्न ढूंढा था, <clears throat> जो पैटर्न बन रहा था market में, उसके अकॉर्डिंग ये टारगेट मेरा आ चुका है। तो चलिए देखते हैं आज market में क्या हुआ और कल क्या हो सकता है। सुबह market खुलने के बाद market ने सीधा अप मूव किया और बीस हज़ार के पास यहाँ पे market टाइम स्पेंड कर रहा था। ये जो एरिया है यहाँ पे market टाइम स्पेंड कर रहा था। उसके बाद में ब्रेकआउट देने के बाद कंटिन्यू ऊपर ही चला चलता गया। तो अभी अगर कल के लिए अगर हम प्लान करेंगे, ये मैंने पूरा डिटेल जो है अपडेट पूरा दे दिया था चैनल पे, टेलीग्राम चैनल है मेरा Golden Bulls, आप भी अगर ज्वाइन होना चाहते हो तो ज्वाइन हो सकते हो।
इसमें मैं डेली लेवल्स अपडेट देता रहता हूँ। तो ये सुबह ही मैंने कॉल दिया था उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास का सौ रुपये पे। तो इसने टारगेट लगभग कितना दिया है, दो सौ एक का टारगेट दिया है, दो सौ एक का हाई में हाई बना दिया है इसने। तो चलो देखते हैं अभी कल क्या हो सकता है। अगर आज देखेंगे ये जो टारगेट, इस पैटर्न का जो टारगेट था वो टारगेट पूरा लगभग आ चुका है यहाँ पे, और कल मंथली एक्सपायरी भी होने वाली है। तो अगर मार्केट फ्लैट अगर खुल के ऊपर की साइड में अगर जाता है तो कंटिन्यूशन में जा सकता है। अगर थोड़ा सा गैप डाउन खुला, क्योंकि जो प्रॉफिट बुकिंग मैंने बोला था तो बीस हज़ार चालीस के आसपास मेरा टारगेट था, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग का मैंने बोला था। तो अगर यहाँ पे मार्केट कहीं पे फ्लैट खुल के नीचे आता है तो यहाँ पे एक सपोर्ट बीस हज़ार चालीस से लेके पचास तक एक सपोर्ट जोन बन जाएगा। अगर यहाँ पे जाके टाइम स्पेंड करके फिर ऊपर ऊपर की साइड में या नीचे की साइड में अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है तो उस उस हिसाब से हम लाइव मार्केट में लेवल अपडेट देते रहेंगे। <clears throat> क्योंकि अगर गैप अप अगर खुल के इसके ऊपर अगर trade करना लगा करने लगा तो हम अपर साइड के लिए जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, क्योंकि जिन्होंने यहाँ से बाइंग किया होगा ओवरनाइट, जिन जिन्होंने भी पोजीशन होल्ड किया होगा उनको गैप अप का ही प्रॉफिट मिल गया और कंटिन्यूशन का भी प्रॉफिट मिल गया है। तो एक्सपायरी होने के कारण कल आज जो प्रीमियम्स जो बढ़े हैं, जो बहुत ही हाई हो गए हैं, उनका डीके होना चालू हो जाएगा, क्योंकि सेलर के लिए ये सबसे अच्छा है कि उनको प्रीमियम हाई पे मिल रहा है, तो उनको सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेगी। इसलिए मार्केट हो सकता है साइडवेज हो सकता है यहाँ पे। कल मार्केट खुलने के बाद थोड़ी देर साइडवेज जाके फिर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे सकता है। तो nifty के लेवल जो है वो मैं मॉर्निंग में अपडेट कर दूंगा, मार्केट कहाँ पे खुल रहा है वो हिसाब से मैं लेवल्स अपडेट दे दूंगा। अभी चलो देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है डेली कैंडल भी अगर देखेंगे तो बहुत ही अच्छी कैंडल क्लोजिंग दी है। ये जो गैप का एरिया है अभी तक ये फिल होना थोड़ा सा बाकी है, एक सौ बीस तक इसका टारगेट है। हो सकता है कल थोड़ा सा फ्लैट ओपन होके यहाँ से भी रिजेक्शन लेके या तो यहाँ पे साइडवेज जाके फिर ब्रेकआउट दे सकता है मार्केट। तो कल बाइंग के लिए मतलब कॉल साइड के लिए हम लॉन्ग्स के लिए थोड़ा सा कम क्वांटिटी में trade कर सकते हैं। आइए देखते हैं <clears throat> bank nifty.
banknifty का भी मार्केट गैप अप, कल मार्केट ने अच्छी क्लोजिंग क्लोजिंग दी थी, कल का वीडियो नहीं बना पाया मैं, तो आज भी banknifty ने गैप अप होके यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज जाके फिर यहाँ से ब्रेकआउट दिया है। banknifty ने अच्छा मूव किया है। banknifty का कम से कम लगभग सात सौ पॉइंट के आसपास मूव किया है और nifty ने दो सौ दो सौ पॉइंट का मूव दिया है। यही वो पैटर्न था मेरा ये वाला। तो banknifty भी हम पॉजिटिव ही मानेंगे। अगर डेली में देखेंगे ये लेवल्स मैंने जो परसों के दिन वीडियो बनाया था उसमें अपडेट दिया हुआ था ये पूरे लेवल्स। तो banknifty को भी हम पॉजिटिव मानेंगे। अब ओपनिंग कहाँ पे होता है उसके ऊपर ज़्यादा डिपेंड होता है मार्केट, मार्केट क्या करने वाला है मोस्टली। इसके बाद देखते हैं हम फिर nifty. फिर nifty का हमने एक्सपायरी के दिन ज़ीरो हीरो trade दिया था एक, जो चौदह पंद्रह रुपये से बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से सिक्सटी नाइन का हाई मारा था उसने। चैनल पे उसका पूरा डिटेल्स मैंने दिया हुआ है, कहाँ पे हमने बाय किया था, कहाँ पे हमने एग्ज़िट किया है। तो देखो ये nifty भी फिर nifty भी गैप अप ओपन ओपन होके अच्छा खासा मूव दिया है, वन साइडेड रैली दी है। तो इसमें भी थोड़ा सा कॉशियस होके कल trade करना प्रेफर कर रहा हूँ मैं, क्योंकि सबके प्रीमियम जो है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से कॉल साइड के प्रीमियम बढ़ चुके हैं। और यहाँ पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस भी है, यहाँ पे इधर रेजिस्टेंस के पास ही क्लोजिंग दी है। अभी कल देखते हैं कहाँ पे ओपन होता है। उसके बाद में यहाँ पे अगर उसके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, उसके बाद में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है जो कि है ये वाला है बीस हज़ार twenty thousand and sixty five. उसके बाद ये वाला है बीस हज़ार दो सौ, सॉरी ये डेली में देख रहा हूँ मैं, intraday में देखते हैं।
यहाँ पे रेजिस्टेंस है एक फिन nifty के लिए। अगर फ्लैट ओपन होके यहाँ पे कंटिन्यूशन में अगर जाता है तो पहला टारगेट बीस हज़ार पैंसठ रहेगा, ये वाला पहला टारगेट रहेगा। उसके बाद में अगर देखेंगे तो ये वाला एक टारगेट हो सकता है जो है बीस हज़ार twenty thousand and one hundred and fifty six, ये सेकंड टारगेट रहेगा। अगर nifty अच्छा मूव करता है तो फिर nifty भी अच्छा मूव करेगा। अगर इसमें भी कुछ अपडेट, अगर मॉर्निंग में मार्केट कहाँ पे गैप अप अगर खुल रहा है या फ्लैट खुल रहा है या गैप डाउन खुल रहा है तो वो हिसाब से हम लेवल अपडेट देते दे दे देंगे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल को फॉलो करो, जिसमें हम लाइव मार्केट में अपडेट देते रहते हैं। और ये जो टेलीग्राम चैनल है ये प्योरली एजुकेशनल पर्पज़ है, इसमें कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं होता है, मतलब अपने अपने हिसाब से बाय सेल आप कर सकते हो। लेवल्स का अपडेट देते रहता हूँ मैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल लाइव मार्केट में। Thank you.